Hi everyone, welcome to our YouTube channel Black Diamond. तो आज मैं फिर से आप लोगों के लिए एक VACANCY से रिलेटेड वीडियो लेके आया हूँ। अभी मेरे चैनल को लगातार देखते रहिएगा, चेक करते रहिएगा। कुछ VACANCY से रिलेटेड वीडियो पेंडिंग था, उसको मैं फटाफट डाल डाल के आपका सब VACANCY वाला अपडेट दे दे रहा हूँ। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। आप किसी भी डिसिप्लिन से हो, किसी भी स्ट्रीम से हो, अगर माइनिंग सेक्टर पर अपना करियर बनाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए, तो आज मैं बात करने वाला हूँ VACANCY से रिलेटेड और इसके बारे में मैं कुछ और भी बातें करूँगा और कॉन्ट्रैक्ट वाली VACANCY आपको करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए उससे रिलेटेड कुछ सजेशंस भी दूँगा। तो इस VACANCY में मैं सिर्फ VACANCY के बारे में नहीं बताऊँगा, वो आप ऑलरेडी शायद देख चुके होंगे। इससे रिलेटेड मैं कुछ और सजेशंस भी आपको दूँगा जो पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है उस बेसिस पे। चलिए, तो RASHTRIYA ISPAT NIGAM LIMITED ये एक कंपनी है जो कि स्टील का मैन्युफैक्चरिंग करती है, स्टील का मार्केटिंग करती है और इसके साथ ही साथ इसका आयरन ओर का बहुत सारा माइंस भी है, है ना। तो ये बेसिकली माइनिंग भी करती है, ये आपका मैन्युफैक्चरिंग भी करती है और ये मार्केटिंग भी करती है स्टील का। तो पूरा पूरी ये स्टील के ऊपर में बेस्ड है। ये कंपनी विशाखापट्टनम में सिचुएटेड है, लेकिन इसका और भी कुछ कुछ जगह पे माइंस है। आंध्र प्रदेश में माइंस है, तेलंगाना में माइंस है। तो फिलहाल जो तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में माइंस है ये आपका कैपेटिव माइंस है। देखिए, दो टाइप का माइंस का कैटेगरी होता है, एक होता है कैपेटिव, एक होता है नॉन कैपेटिव। तो इसको मैं फटाक से समझा देता हूँ। कैपेटिव का मतलब होता है कि जो कंपनी उस माइनिंग, उस माइंस में माइनिंग करके मिनरल को निकालेगी वो पूरा का पूरा मिनरल का इस्तेमाल खुद ही करेगी। यानी RASHTRIYA ISPAT NIGAM LIMITED का माइंस है, माइनिंग की आयरन ओर निकाली, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, कुछ भी, जिंक सल्फाइड कुछ भी निकाली, निकालने के बाद वो उसका इस्तेमाल खुद ही करेगी तो उसे हम कैपेटिव माइंस कहेंगे। और वही मिनरल को अगर वो बेच देती दूसरे किसी कंपनी को तो उसे हम नॉन कैपेटिव माइंस कहेंगे। तो ये एक कैपेटिव माइंस है। कैपेटिव माइंस है मतलब इसका एक अस्प, एक टारगेट होगा कि इस महीना इतना टारगेट है, है ना, इतना मेरा इस्तेमाल का जरूरत है तो इतना ही मिनरल आप निकालेंगे। तो ये हो जाता है आपका कैपेटिव माइंस के ऊपर। लास्ट तक वीडियो को देखिएगा, मैं कुछ कुछ और भी बातें बताऊँगा। तो बेसिकली माधाराम और जगह जगया पिट्टा दो जगह पे इसका VACANCY है, दो माइंस है बेसिकली आंध्र प्रदेश और तेलंगाना स्टेट में, एक आंध्र प्रदेश में एक तेलंगाना में है। उस जगह पे एक टेन्योर यानी कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस VACANCY है, एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए VACANCY। सॉरी सॉरी थोड़ा सा <laughs> ठंडा का टाइम है इसीलिए हो गया। तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे या टेन्योर बेसिस पे VACANCY निकाली गई है। तो बेसिकली आर आई एन एल एक नवरत्न कंपनी है, ministry of steel government of India के अंदर में आती है। 7.3 एम टी इसका कैपेसिटी है इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट का, जो कि विशाखापट्टनम में सिचुएटेड है। ये मार्केटिंग भी करती है, मार्केटिंग ऑफिस भी अलग-अलग कंट्री में इसका सिचुएटेड है। तीन कैपेटिव माइंस इसका है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में, जिसमें से माधाराम और जया जगया पिट्टा दो जगह पे vacancy निकाला गया है, ठीक है। इसके साथ ही साथ जगया पिट्टा लाइमस्टोन का भी माइनिंग करती है और बाकी डोलोमाइट का माइंस करती है, दोनों स्टील के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, ठीक है। तो उसके लिए vacancy निकाला गया है। Vacancy में माइन फॉरमैन का, ऑपरेटर कम मैकेनिक का, माइन मेट का, ब्लास्टर का और ड्रिल टेक्नीशियन का vacancy निकाला गया है। टोटल नंबर ऑफ vacancy की बात करें तो माइन फॉरमैन में दो है, जिसमें ओबीसी वाले एक भर सकते हैं, एससी वाले एक भर सकते हैं। यहाँ पे एससी एसटी ओबीसी जो भी होगा वो स्टेट गवर्नमेंट के हिसाब से नहीं बल्कि सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से होगा, क्योंकि एक सेंट्रल गवर्नमेंट की कंपनी है। ऑपरेटर कम मैकेनिक में बोला गया है कि पंद्रह प्लस चार, चार में स्टार मारा गया है, तो बोला गया है चार vacancies are meant for JLM, यानी कि जो इस पर्टिकुलर माइंस में जॉब करते हैं उनके लिए डिपार्टमेंटल रखा गया है चार vacancy. तो इस चार को आप काट दीजिएगा, आप यही मान के चलिएगा कि आपके पास ऑपरेटर कम मैकेनिक के लिए पंद्रह पोस्ट है, ठीक है। बाकी यहाँ पे स्पष्ट किया गया है। माइनिंग मेट की बात करें तो चार आपका नंबर ऑफ vacancy है, दो अनरिजर्व है, एक ओबीसी है, एक एससी का है। ब्लास्टर की बात करें तो दो vacancy है, एक अनरिजर्व है, एक ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर वाला है। ड्रिल टेक्नीशियन की बात करें चार vacancy, एक ओबीसी है, एक आपका नॉन क्रीमी लेयर जनरल वाला भी है, ठीक है। टोटल मिला के बात करें तो सत्ताईस प्लस चार है, चार आपका डिपार्टमेंटल के लिए, सत्ताईस बाहर वाले कैंडिडेट के लिए निकाला गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अपर एज लिमिट की बात करें तो पैंतीस ईयर रखा गया अपर एज लिमिट, जो कि पाँच साल रिलैक्सेशन हो जाता है एस सी एस टी के लिए, तीन साल हो जाता है ओबीसी के लिए। अपर एज रिलैक्सेशन की बात मैं कर रहा हूँ। बाकी अगर कोई रिलैक्सेशन दिया जाएगा, जैसे कोई मेरिटिशियस स्पोर्ट पर्सन है, नेशनल लेवल पे या स्टेट लेवल पे खेला हुआ प्लेयर है, तो उसको इसमें रिलैक्सेशन दिया जाएगा, ठीक है, जैसा कि कंपनी का रूल है। बाकी माइन फॉरमैन की अगर मैं बात करूँ तो माइन फॉरमैन में कौन अप्लाई कर सकते हैं, जिसके पास डिप्लोमा इन माइनिंग इंजीनियरिंग हो, साथ ही साथ माइन फॉरमैन का सर्टिफिकेट हो, restricted to open cast working only issued by DGMS, यानी कि आप ओपन कास्ट माइंस में अगर रेस्ट्रिक्टेड वाले हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पे बहुत लड़के देख के कंफ्यूज हो जाते हैं कि ओपन कास्ट और वर्किंग ओनली लिखे हैं, यानी सिर्फ जो ओपन कास्ट में जॉब करते हैं वही कर सकते हैं। नहीं, देखो ये एक सर्टिफिकेट का टाइप है। अगर आपके पास foreman certificate of competency restricted to open cast और वर्किंग ओनली वाला है तब आप अप्लाई कर सकते हैं, साथ ही साथ अनरिस्ट्रिक्टेड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जो सर्टिफिकेट होता है उसमें ओपन कास्ट वर्किंग ओनली लिखा होता है। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ ओपन कास्ट वाले अप्लाई कर सकते हैं, बल्कि अनरिस्ट्रिक्टेड वाले भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, अकॉर्डिंग टू नॉर्म्स और रूल। चला आगे बढ़ते हैं। तो डिप्लोमा है, फॉरमैन है, रेस्ट्रिक्टेड हो अनरिस्ट्रिक्टेड हो, अप्लाई कर सकते हैं।
पाँच साल का आपको वर्किंग एक्सपीरियंस चाहिए। यहाँ पे बोला गया है कि five year experience in mechanised open cast metalliferous mines should possess basic knowledge of computer and entering data of statutory websites at DGMS and PESO. मतलब कुल मिला करके आपको फॉरमैन वाला काम धाम बताया कि आपको नॉलेज होना चाहिए। जॉब डिस्क्रिप्शन में यही बोला गया है कि परफॉर्म आपको माइन फॉरमैन का ड्यूटीज रिस्पॉन्सिबिलिटीज को परफॉर्म करना है, माइंस एक्ट 1955 के हिसाब से आपको चलना है, है ना, सुपरवाइज करना है माइनिंग ऑपरेशन को, ड्रिलिंग, ब्लास्टिंग, रेलवे वैगन, इन सब चीज़ों को। तो कुल मिलाकर के फॉरमैन वाला काम धाम आपको आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद ऑपरेटर कम मैकेनिक ओसीएम के बारे में बात करें तो आप एसएससी या मैट्रिक यानी टेंथ पास है, साथ ही साथ आईटीआई किए हैं या डिप्लोमा किए हैं, एचएम मतलब heavy motor vehicle driving licence आपके पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि आपके पास मैट्रिक के साथ साथ आईटीआई है, ठीक है, या फिर डिप्लोमा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। क्वालि एक्सपीरियंस बोला गया है आपका, पोस्ट क्वालिफिकेशन यहाँ लिखा हुआ है, तो कभी भी मैं आपको एक मिनट, यहाँ पे जो पाँच साल का एक्सपीरियंस था आप माइनिंग फॉरमैन वाला, वो आपका पोस्ट क्वालिफिकेशन है। जितने भी vacancy है सब में पोस्ट क्वालिफिकेशन है। जहाँ कहीं भी पोस्ट क्वालिफिकेशन शब्द का इस्तेमाल किया जाता है वहाँ आपको ये समझना चाहिए कि माइन फॉरमैन सर्टिफिकेट मिला, जिस दिन मिला उसके बाद पाँच साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। अगर उससे पहले वाला है कि हम पीटी पीटी किए थे, हम कॉलेज लाइफ में तीन गो ट्रेनिंग किए थे, वीटी किए थे, वो सब कोई भी वैलिड नहीं है पोस्ट क्वालिफिकेशन, ठीक है। चलिए, पोस्ट क्वालिफिकेशन का मतलब होता है, देखिए ये रहा आपका क्वालिफिकेशन, ये सब क्वालिफिकेशन आप पूरा कर लिए, उसके बाद का एक्सपीरियंस, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं माइनिंग मेट में कौन अप्लाई कर सकते हैं। तो माइनिंग मेट में बोला गया है जिसके पास मैट्रिक है, टेंथ है, है ना, या ट्वेल्व है, उसके साथ ही साथ माइनिंग मेट का सर्टिफिकेट है, ओपन कास्ट वर्किंग में आप काम किए हों चाहे अंडरग्राउंड में किया किए हों, आप अप्लाई कर सकते हैं। पाँच साल का आपके पास मैकेनाइज्ड ओपन कास्ट माइंस में, मेटलिफेरस माइंस में वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। परफॉर्म यही ड्यूटी वगैरह, मतलब माइनिंग मेट का जो काम धाम है वो आपको अच्छे से आना चाहिए, ठीक है। ब्लास्टर, ब्लास्टर में भी सेम यहाँ पे क्वालिफिकेशन रखा गया है। ब्लास्टर का सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ इसके इक्विवेलेंट जो सर्टिफिकेट होते हैं, जैसे माइनिंग मेट वाले होता है, है ना, तो ये सब अप्लाई कर सकते हैं। फॉरमैन वाले हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन एक्सपीरियंस यहाँ पे जो बोला गया है चार साल का, वो ब्लास्टिंग ऑपरेशन में ही एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए, ठीक है। बाकी बोला गया है इमल्सन है, स्लरी है, नोनेल है, सेमी है, इनसे डील करने आपको आना चाहिए, मतलब इनमें काम आप किए हो, ऐसा चार साल का आपका तजुर्बा होना चाहिए। बाकी यहाँ ब्लास्टर का कर्तव्य जिम्मेवारी बताया गया है, ठीक है, तो वो आप फुलफिल करते हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं vacancy में। ड्रिल टेक्नीशियन की बात करें तो एसएससी यानी कि टेंथ पास किए हो, आईटीआई हो साथ में, फीटर ट्रेड में तो अप्लाई कर सकते हैं। तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे चाहिए आपको। मेंटेनेंस होना चाहिए, टीडीएच में ड्रिल मशीन चीज़ों के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए। अगर माइंस में है तो आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा। बाकी यहाँ पे जो ड्रिल टेक्नीशियन का काम होता है वही बताया गया। चलिए अब सैलरी की बात करें तो जो आपका 101 वाला पोस्ट है उसमें उनतीस हज़ार रुपया मिलेगा और बाकी पोस्ट में सैंतीस हज़ार मिलेगा। तो पहला वाला पोस्ट कौन सा है देखते हैं, माइनिंग फॉरमैन। माइनिंग फॉरमैन की बात करें तो उनतीस हज़ार रुपया आपको सैलरी दिया जाएगा और बाकी पोस्ट में आपको सैंतीस हज़ार रुपया पैसा महीना दिया जाएगा, पर महीना आपको इतना पैसा दिया जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं, एच आर ए दिया जाएगा। कंपनी का क्वार्टर अगर खाली होगा तो आपको मिलेगा, नहीं तो आपको एच आर ए दिया जाएगा सत्रह सौ पचास रुपया और सोलह सौ अस्सी रुपया, जिससे कुछ आपको मिलने वाला नहीं है। कोशिश कीजिएगा कंपनी का क्वार्टर आपको मिल जाए, जॉब अगर लग गया तो उसके बाद, ठीक है। इम्प्रेसमेंट जो है मतलब पैसा जो इनकी बढ़ोतरी होगा वो हर साल पाँच परसेंट होगा। एकोमोडेशन के बारे में कुल मिलाकर के बोल दिया है कि क्वार्टर अगर खाली है तो मिलेगा, टाउनशिप खाली है मिलेगा, नहीं है एच आर ए आपको दे दिया जाएगा। वर्किंग आवर नॉर्मली आठ घंटा ही होता है। ड्यूरेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, यहाँ से मैं कुछ चीज़ आपको समझाना चाहता हूँ, सजेशन भी देना चाहता हूँ। जस्ट ए सेकेंड। <clears throat> देखिए ये जो जॉब है ये आपका तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है, तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट है। तो बहुत लड़का लोग कॉन्ट्रैक्ट का मतलब समझता है ना कि हम साइन कर देंगे उसके बाद हम तीन साल जा नहीं सकते। नहीं, ऐसा नहीं है। कॉन्ट्रैक्ट वाला जॉब का मतलब होता है कि तीन साल के लिए कंपनी आपको रखी है, इसके बाद कंपनी को जरूरत पड़े तो एक्सटेंड कर सकता है, आप छोड़ के जा सकते हैं। कंपनी जनरली कॉन्ट्रैक्ट वाला में नहीं निकालती है किसी को। अगर आप तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट के लिए आए हैं तो तीन साल से पहले लात मार के नहीं निकालेगा। आप अगर चाहेंगे, आपको अगर Coal India में जॉब लग गया, कहीं जॉब लग गया, तो आप छोड़ के जा सकते हैं, कंपनी आपको नहीं निकालेगी। अगर कंपनी आपको निकालना चाहती है तो आपको लीगल नोटिस देगी। यहाँ पे साठ दिन लिखा है नोटिस पीरियड, तो साठ दिन पहले बताएगी लीगल नोटिस में कि आपको इस कारण से निकाला जाता है, ठीक है। इसके बाद पहला तो यहाँ पे जान लीजिए कि तीन साल का जॉब है। इसके बाद अगर कंपनी चाहेगी तो इसको दो साल तक और एक्सटेंड कर सकती है। तो ये मान के चलिए जितनी भी कॉन्ट्रैक्ट वाली कंपनी होती है, जहाँ कहीं भी ऐसा टर्म्स एंड कंडीशन लिखा होता है, वहाँ जनरली ये दोनों टाइम पीरियड को जोड़ के यानी टोटल यहाँ पे पाँच साल आपको जॉब दिया जाएगा। पाँच साल के बाद हो सकता है आपको निकाल दिया जाए या हो सकता है फ्रेश कॉन्ट्रैक्ट मतलब नया लड़का लोग को ले लिया जाए। तो पाँच साल तो आप मान के चलिए कि भैया पाँच साल नौकरी है मेरे पास, पाँच साल में अगर आप तैयारी कर रहे हैं, इसको साथ में जॉब करते रहिए, अगर बीच में कहीं कुछ निकल जाता है तो छोड़ के जा सकते हैं। तो पाँच साल तो आप रिलैक्स रहिए अगर इस जॉब में आप घुस रहे हैं, तो ठीक है। चलिए आगे और बताते हैं आपको।
तो देखो कॉन्ट्रैक्ट वाला कंपनी में देखिए यहाँ पे आठ घंटा लिखा हुआ है, जॉब our है, है ना। सी एल वी एल के बारे में बताया गया है कि बारह ठो आपको लीव दिया जाएगा, ई एल भी दिया जाएगा आपको, अर्न लीव दिया जाएगा। तो मतलब कुल मिलाकर के अच्छा खासा जॉब है, वर्कलोड बहुत ज़्यादा नहीं रहता है आठ घंटे वाले काम में, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि एक अच्छा जॉब है, काम धाम भी ठीक है, फैसिलिटी भी ठीक है, मेडिकल भी आपको दे रही है सेल्फ का, है ना। सेल्फ के साथ साथ आपको डिपेंडेंट का भी मेडिकल दे रही है। आपका यही कंडीशन है कि आर आई एन एल का हॉस्पिटल में ही है, बाकी अलग से खर्चा आपको नहीं मिलेगा। तो मेडिकल भी एक तरह से आप कह सकते हैं कि हाँ चलो बुखार हो गया, सर्दी खांसी, छोटा मोटा बीमारी, तो आपको मेडिकल मिल जाएगा। बाकी मैंने आपको अच्छे से बता ही दिया, दो महीना पहले आपको नोटिस देना पड़ेगा कंपनी को। अगर आप छोड़ना चाहते हैं, कंपनी निकालना चाहती है तो भी आपको दो महीना पहले नोटिस देगी। सिलेक्शन प्रोसीजर में बोला गया है कि स्किल टेस्ट होगा या आपका रिटर्न होगा। स्किल टेस्ट किसके लिए होगा? जो आपका ऑपरेटर वाले ग्रेड के लिए आ रहे हैं, ड्रिल टेक्नीशियन सब के लिए, इसके लिए स्किल टेस्ट होगा। एक दिन बुलाया जाएगा और आपको माइंस ले जाया जाएगा, माइंस में आपका स्किल टेस्ट होगा, आपको गाड़ी वाड़ी चला उला के दिखाना पड़ेगा, मेंटेन करके दिखाना पड़ेगा, तो ये स्किल टेस्ट हो गया। जॉब टेस्ट किसका होगा? जॉब टेस्ट मतलब एक तरह से कह सकते हैं आप रिटर्न टेस्ट। रिटर्न टेस्ट कब किसका होगा वो मैं बता देता हूँ। फॉरमैन वाले का, माइनिंग मेट वाले का, इसके बाद ब्लास्टर वाले का, इन तीनों का रिटर्न टेस्ट होगा। और ट्रेड टेस्ट किसका होगा? ट्रेड टेस्ट होगा आपका ऑपरेटर कम मैकेनिक का और ड्रिल टेक्नीशियन का, इन दोनों का ट्रेड टेस्ट होगा। मतलब आप दोनों को माइंस में या वर्कशॉप में ले जाया जाएगा और वहाँ पे जांच होगा। अब बाकी तीन को जो ब्लास्टर, माइनिंग मेट और माइनिंग फॉरमैन है, उसका एक एग्जाम सेंटर पड़ेगा, क्वेश्चन पेपर मिलेगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद क्वेश्चन पेपर मिलेगा, आप बैठ के उसमें क्वेश्चन पेपर में टिक मारिएगा, ऑब्जेक्टिव एम टाइप का क्वेश्चन पेपर होगा, उसके बाद फिर उस बेसिस पे आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो ये पूरा पूरी इसमें लिखा हुआ है। इनिशियल डेट जो है वो बारह दो एक ग्यारह दो हज़ार बाईस को है और लास्ट डेट जो है वो सोलह ग्यारह। बहुत कम टाइम बचा आपके पास, तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो, ठीक है। इसके बाद बोला गया है कि candidate should keep the following certificate readily available for applying for the post of online. मतलब अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो कुछ डॉक्यूमेंट आपको रखने पड़ेंगे, टेंथ वाला, पोस्ट क्वालिफिकेशन वाला, एक्सपीरियंस वाला, कैटेगरी वाला, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ी एक रुपया नहीं लगने वाला आपको, ठीक है। बाकी जनरल टर्म्स एंड कंडीशन यहाँ पे बोला गया है, नोट ये डी दिया जाएगा। बाकी इसमें कुछ ऐसा लिखा नहीं है कि आपको डॉक्यूमेंट वगैरह भेजना है, ठीक है। आप भारत के हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है तमिलनाडु और इस कर्नाटका आंध्र प्रदेश के होने चाहिए। चलिए, तो अब कुछ ज़रूरी सुझाव। देखो इसका जो सेंटर पड़ता है ना वो विशाखापट्टनम पड़ता है, ठीक है। जस्ट अ सेकेंड, इसका जो सेंटर पड़ेगा वो आपका विशाखापट्टनम पड़ेगा। तो अगर आप घूमने के शौकीन हैं, माइनिंग मेट की तैयारी कर रहे हैं आप, या फिर फॉरमैन की तैयारी कर रहे हैं, तो मेरे हिसाब से आपको ये एग्ज़ाम दे देना चाहिए। अगर जा सकते हैं, आपके पास खाली टाइम है, बैठे हैं घर में, तो अगर जा सकते हैं तो जाके दे देना चाहिए। एग्ज़ाम से पहले आपको नहीं छांटने वाला है, एग्ज़ाम के बाद आपको छांटने वाला है। तो एग्ज़ाम देने से आपका क्या होगा, थोड़ा सा एक नॉलेज आ जाता है कि आर आई एन एल का किस टाइप का एग्जामिनेशन लेता है। तो अगर आप जा सकते हैं तो जाइए, नहीं जा सकते कोई ज़रूरत नहीं है। एक्सपीरियंस मांगा है तो ऐसे भी नौकरी आपको मिलने वाला नहीं है बिना एक्सपीरियंस का, लेकिन आप ऐसे ही ट्रायल टेस्ट देने के जा सकते हैं। I hope ये वीडियो आपके काम का होगा। अगर आप माइनिंग सेक्टर, चाहे Metal Mining हो, Coal Mining हो, किसी भी डिसिप्लिन, किसी भी ब्रांच से हो, अगर आप करियर बनाना चाहते हैं इन सेक्टर में, तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए Keep Watching, Keep Supporting, Till Then जय हिंद।